Hello guys, my name is Nisha Saini and welcome to UGC NET Literary Sphere. So guys, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Fakir Mohan Senapati. ये एक ओडिया राइटर हैं। जैसे कि आपको पता है कि मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर Indian writers in translation के नाम से एक सीरीज शुरू कर रखी है। 6 लेक्चर्स मैं उस पर ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ। आज की जो हमारी वीडियो है वो इस सीरीज़ का 7th lecture रहने वाली है। जो पहले की 6 वीडियोज़ हैं उनका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी और मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर Indian writers in translation के नाम से एक प्लेलिस्ट बना रखी है, आप वहां जाकर भी सभी लेक्चर्स को अवेल कर सकते हैं। तो आइए जो आज की वीडियो है उसको शुरू करते हैं। Fakir Mohan Senapati को Utkala Byasa Kabi या फिर Odisha's Vyasa कवि के नाम से भी एड्रेस किया जाता है। He was born in 1843 in a middle class Khandayat family. ये एक Indian writer, poet, philosopher and social reformer है। इनके जो पेरेंट्स हैं, इनके पेरेंट्स का नाम लक्ष्मण चरण सेनापति और माता का नाम Tulasi Devi Senapati है। जब ये 1.5 ईयर्स के थे तो इनके जो फादर हैं उनकी डेथ हो गई थी and after 14 months his mother also died. बचपन से ही इनकी जो देखभाल है वो इनकी ग्रैंड मदर ने की है। सेनापति जी के जो अंकल थे वो यंग फकीर मोहन से जेलस फील करते थे और उन्हें स्टडी भी नहीं करने देते थे अच्छी तरह से। उनकी वीक हेल्थ होने के कारण अदरवाइज भी वो एक वीक लर्नर थे। उन्होंने बचपन में एज अ चाइल्ड लेबरर काम किया और जो पैसे उन्हें मिलते थे उनसे ही उन्होंने अपनी जो एजुकेशन थी उसका खर्च उठाया था। उसके बाद अगर बात करें इनकी मैरिड लाइफ की तो 1856 में जब वो 13 इयर्स के थे तो इनकी जो शादी थी वो लीलावती देवी से हो गई थी 1856 में। जब सेनापति सिर्फ 29 इयर्स के थे तो जो लीलावती जी हैं उनकी डेथ हो गई and she left a daughter behind. Then in 1871 इनकी जो शादी है वो कृष्णा कुमारी से हुई। 1871 में अगेन इनकी शादी हुई थी कृष्णा कुमारी से एंड 1894 में कृष्णा कुमारी की भी डेथ हो गई और सेनापति को इनसे एक बेटा और एक बेटी थे जिनकी टेक केयर बाद में सेनापति जी ने खुद की थी। सेनापति जी ने 19th century के एंड में और जो 20th century के बिगिनिंग में उड़िया लैंग्वेज की प्रोग्रेस के लिए अपनी लाइफ को डेडिकेट कर दिया था। उन्हें फादर ऑफ ओडिया फिक्शन और फादर ऑफ ओडिया नेशनलिज्म भी कहा जाता है। इनके जो नेटिव प्लेस है, उनके नेटिव प्लेस पर उनकी मेमोरी में स्कूल, कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटी बनाए गए हैं, जैसे कि Fakir Mohan College और फकीर मोहन यूनिवर्सिटी। इसके बाद जो Mayadhar Mansingh है, Mayadhar Mansingh ने सेनापति को उड़ीसा के Thomas hardy की फॉर्म में डिस्क्राइब किया है, या फिर कह सकते हैं कि इनको उड़ीसा के Thomas hardy कहा है। हालांकि उन्होंने संस्कृत वर्क्स को ट्रांसलेट किया, पोएट्री लिखी और लिटरेचर की ओर काफ़ी सारी फॉर्म्स को अटेम्प्ट करने की कोशिश की, बट आज के टाइम पे मेनली इन्हें father of modern Odia prose fiction कहा जाता है। Father of modern Odia prose fiction ही कहा जाता है। आगे अगर हम बात करें 1897 से 1897 से 1915 के बीच इन्होंने 4 नॉवेल्स लिखे थे जो कि 18th century के दौरान ओडिशा की सोशियो कल्चरल कंडीशंस को दिखाते हैं। उनके जो 3 नॉवेल्स हैं जिनके नाम हैं Chha maana Atha Guntha, इनका ये फर्स्ट नॉवल है Chha maana Atha Guntha, जिसको इंग्लिश में 6 acres and a third भी कहा जाता है। इनका जो सेकंड नॉवल है वो है Mamu और इनका जो थर्ड नॉवल है वो है Prayaschita. ये जो 3 नॉवल हैं ये सब सोशल लाइफ की रियलिटीज़ को मल्टीपल डायमेंशन के साथ एक्सप्लोर करने की कोशिश करते हैं। इनका जो फोर्थ नॉवल है जिसका नाम है Lachhama, ये एक हिस्टोरिकल रोमांस है जो कि 18th century के दौरान मराठा अटैक के समय ओडिशा की बिगड़ी हुई सिचुएशंस को डिस्क्राइब करता है। जो इनका फर्स्ट नॉवल है 6 acres and a third, ये पहला ऐसा नॉवल है जो फ्यूडल लॉर्ड द्वारा कैसे जो लैंडलेस पीजेंट्स थे, जो लैंडलेस किसान थे, उनको एक्सप्लॉइट किया गया था, इस टॉपिक से डील करता है। जो फ़कीर मोहन जी हैं, फ़कीर मोहन जी उड़िया की फर्स्ट ऑटोबायोग्राफी जिसका नाम है Atma Jeebana Charita के राइटर भी हैं। ये रहा स्क्रीन पर। मतलब क्या है कि जो फ़कीर मोहन जी हैं इन्होंने उड़िया की सबसे पहली ऑटोबायोग्राफी लिखी थी जिसका नाम है Atma Jeebana Charita. अगर बात करें इनकी शॉर्ट स्टोरीज़ की, तो उनकी शॉर्ट स्टोरी जिसका नाम है रेवती, जिसका नाम क्या है रेवती, जो कि 1898 में आई थी, को फर्स्ट ओडिया शॉर्ट स्टोरी के रूप में कंसीडर किया जाता है। रेवती इनकी पहली फर्स्ट ओडिया शॉर्ट स्टोरी है। यह एक यंग इनोसेंट गर्ल की स्टोरी है whose desire for education is placed in the context of a conservative society in a backward Odisha village which is hit by the killer epidemic cholera. Which means कि हैजा नाम की एक डिजीज़ था जिससे वो पूरा विलेज प्रभावित था। इसके अलावा जो patent medicine, <clears throat> Daka Munshi and Adharam Bita, इनकी अदर शॉर्ट स्टोरीज हैं। ये आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, patent medicine, Daka Munshi and Adharam Bita, ये सब की सब इनकी बाकी की शॉर्ट स्टोरीज हैं। और इनकी जो ये ये सभी की सभी शॉर्ट स्टोरीज हैं, इनको गल्प स्वल्पा 1 और 2, गल्प स्वल्पा 1 और 2 बुक में कंपाइल किया गया था। एक बुक में इस गल्प स्वल्पा जो बुक है इसमें इन सबको कंपाइल करके लिखा गया है। इसके अलावा इन्होंने उत्कल भ्रमणम नाम की एक लॉन्ग पोएम भी लिखी है। कौन सी पोएम? उत्कल भ्रमणा, जो कि 1892 में फर्स्ट टाइम पब्लिश हुई थी। अगर इसके लिटरल मीनिंग की बात करें तो इस उत्कल भ्रमणम का जो लिटरल मीनिंग है वो क्या है? Tour of Odisha. Tour of Odisha इसका लिटरल मीनिंग है। रियलिटी में ये पोएम कोई ट्रेवलॉग नहीं है, बल्कि उस टाइम के उड़ीसा के अफेयर्स पर एक कमेंट्री है जिसको एक स्टायरिकल मैनर में लिखा गया है। तो ये इनकी लाइफ के बारे में था। मैं आपको फिर से एक बार रिमाइंड करा देती हूँ कि इनके जो important वर्क हैं सेनापति जी के वो कौन कौन से हैं। तो जो पहले इनकी एक इन्होंने जो वो लिखी थी, शॉर्ट स्टोरी लिखी थी जिसका नाम है रेवती, ये बहुत important है। इसके अलावा इनका जो एक नॉवल है 6 Acres and a Third, ये नॉवल इनका बहुत ज़्यादा important है। HP का जो असिस्टेंट प्रोफेसर एग्ज़ाम हुआ था इस नॉवल पे क्वेश्चन भी पूछा गया था उसमें। उसके अलावा उत्कल भ्रमणम नाम की इनकी जो पोएम है वो बहुत important है। उसके अलावा इनकी जो ऑटोबायोग्राफी है जिसका नाम है Atma Jeebana Charita, ये चार वर्क इनके बहुत ज़्यादा famous हैं। आप चाहो तो इनकी समरी वगैरह भी कर सकते हो, बट इंग्लिश लिटरेचर के पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे जितना important लगा उतना मैंने आपको बताया, क्योंकि इंग्लिश लिटरेचर में अगर पूछा भी जाएगा तो आपको वर्क्स के नाम पूछ लेंगे, बहुत ज़्यादा डिटेल में I think वो नहीं जाएंगे। सो ये इनकी लाइफ के बारे में हुआ। अब मैं आपसे डिस्कस करूंगी कि जो HP का असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्ज़ाम हुआ था उसमें फ़कीर मोहन जी के ऊपर कौन सा क्वेश्चन पूछा गया था। आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं क्या क्वेश्चन था वो। Who wrote Chha maana Atha Guntha, ये इनके वर्क का उड़ीसा की जो translation है उड़िया में लिखा गया है। Who wrote Chha maana Atha Guntha, one of the best novel set in British times and translated in English as 6 Acres and a Third. तो ये बताना है कि ये जो वर्क है ये बेसिकली किसने लिखा है। तो हमारा आंसर जैसे कि आपको पता ही है Fakir Mohan Senapati, ये इसका आंसर होगा। I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। If you like the video please don't forget to like, share and subscribe, and if you have any doubt you can ask me in the comment section below. Thank you so much for watching the video guys.